हेलो प्रेंट्स स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल टार्गेट सेक्सेस में और मैं मन्जुमाइन हाजी हूँ आपके लिए एक नया डोकुमेंटेशन सेंटर लेकर इससे पहले मैं दो डोकुमेंटेशन सेंटर की बात कर चुकी हूँ पहला डेसी डोक जो साइंस से रिलेटेट था और दूसरा है नाजडोक जो सोसल साइंस से रिलेटेट था अब यह है DECIDOC, यह defense के छेतर में research करते हैं, उनके लिए center बनाया गया है और यह DRDO के अंतरगत कार्य करता है, और DRDO के जो library है, उसमें एक management software है, जिसका नम संज है DECIDOC का जो software है, वो संज है, अब DECIDOC की बात करती हूँ, जो की मेरा तीसरा documentation center है DECIDOC की full form DECIDOC का पूरा नाम क्या है, defense scientific information and documentation center एक बार फिर से guys, defense scientific information and documentation center इसकी स्थापना 1958 में DRDO दोहरा नहीं दिल्ली में की गई important question है, ये DECIDOC, DECIDOC की स्थापना 1958 में DRDO दोहरा नहीं दिल्ली में इसकी स्थापना की गई और इसका उदेशे क्या है, रक्षा अनुसंधान चेतर में विफिन सोधार्थियों में को सोध संबंदित सुधाय उपलब्द कराना है, इसके अंदर का संचालन भारत के रक्षा मंत्राले दोहरा किया जाता है इसका उदेशे है, रक्षा अनुसंधान चेतर में विफिन सोधार्थियों को सोध संबंदित सुधाय उपलब्द कराना इसके अंदर का संचालन भारत सरकार के रक्षा मंत्राले दोहरा किया जाता है इसके पप्लिकेशन बहुत इंपोटेंट है पहला है DRDO समाचार मंतली, यह मंतली चपता है DRDO समाचार मंतली, हिंदी में चपता है दूसरा है DRDO Newsletter, यह भी मंतली है तीसरा है Defense Life Science Journal, यह Quarterly है, त्रे माशिक है चोथा है Defense Science Journal, बाय मंतली, यह दूसरा है, और पाचवा है DECIDOC, General of Library Science Information Technology, DJLIT DJLIT की फुल फूम पूछी जा सकती है, DECIDOC, General of Library Science Information Technology यह बाय मंतली है, यह DECIDOC के पब्लिकेशन है एक बार फिर से DECIDOC देख लिजिए, DECIDOC Defense Scientific Information and Documentation Center और इसकी स्तावनां 1958 में DRDO द्वारा नई देली में की गई थे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अगली वीडियो प्राप्त करने के लिए, बैल आइकन बटन को दबा दीजिए, प्रैस कर दीजिए ताकि आपको डेली की मैं नई वीडियो डालती हूँ, नई content, नई topic के साथ जो आपके लिए फाइदेबंद होगी, आपके NWS, KWS, DSSB के exam आने वाले हैं, तो आप इस topics को अच्छे से clear कर लेजिएगा, कोई भी topic, कोई भी वीडियो मेरी अधूरी नहीं होती है, मैं उनको पूरा करती हूँ, तो आप अच्छे से अपने नोट्स बना ले दियेगा, धन्यवाद,